दरअसल दासुन शनाका चोट के चलते विश्व कप से बाहर हो गए। वनडे विश्व कप का रोमांच सर चढ़कर बोल रहा है। रविवार को विश्व कप में बड़ा उलटफेर हुआ, तब जब England की टीम को अफगानिस्तान के हाथों हार मिली। इस हार से England के विश्व कप अभियान को तो झटका लगा ही, साथ ही इस मैच में कुछ ऐसे रिकॉर्ड भी सामने आए जिसे England की टीम बिल्कुल भी याद रखना नहीं चाहेगी। पेश है ये रिपोर्ट।
वनडे विश्व कप जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है, इसका रोमांच और भी ज्यादा तीखा होता जा रहा है और इस कड़ी में रविवार को एक बड़ा उलटफेर देखने को मिला, जिसे अंजाम दिया अफगानिस्तान की टीम ने। अफगानिस्तान ने England को दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में चारों खाने चित करने में सफलता पाई। इस मैच के दौरान कई अहम रिकॉर्ड सामने आए। अफगानिस्तान ने तोड़ा हार का सिलसिला। England के खिलाफ जीत के साथ ही अफगानिस्तान ने वर्ल्ड कप में अपनी लगातार हार के सिलसिले को खत्म किया। टीम ने लगातार 14 हार के बाद पहली जीत दर्ज की। अफगानिस्तान ने वर्ल्ड कप में कुल 18 मैच खेले हैं, जिसमें से उसे दो में जीत मिली है। वैसे ये पहली बार रहा जब अफगानिस्तान ने विश्व कप में पहली बार किसी टेस्ट खेलने वाले देश को हराया। England के नाम अजीबोगरीब रिकॉर्ड। इस हार के साथ ही England टीम के नाम एक शर्मनाक रिकॉर्ड भी दर्ज हो गया। वो वर्ल्ड कप में अलग-अलग 11 देशों से हारने वाली पहली टीम बन गई। स्पिनर्स के सामने ढेर English टीम। England की टीम वर्ल्ड कप में पहली बार स्पिनर्स के सामने बेहद कमजोर दिखी। ये पहली बार रहा जब विश्व कप में England की टीम ने स्पिनर्स के आगे अपने 8 विकेट गंवा दिए। England को भारतीय जमीन पर 12 साल में दूसरी बार उलटफेर का शिकार होना पड़ा है। 2011 विश्व कप में बेंगलुरु में उसे आयरलैंड ने हराकर उलटफेर किया था। Sports desk, DD news.
और अब बात पोलैंड के ह्यूबर्ट हुरकाज की, जिन्होंने शंघाई मास्टर्स का खिताब अपने नाम कर लिया। तीन सेट तक चले इस मैच में हुरकाज ने आंद्रे रुबलेव को छह तीन, तीन छह, सात छह से हराया। अमेरिका की जेसिका पेगुला ने कोरिया ओपन का खिताब अपने नाम कर लिया। पेगुला ने चीन की यूई युआन को छह दो, छह तीन के सीधे सेट्स में शिकस्त दी। स्पेन की फुटबॉल टीम ने यूरो 2024 के लिए क्वालिफाई कर लिया। टीम ने कामयाबी नॉर्वे की टीम को एक शून्य से शिकस्त देकर हासिल की। यूरो 2024 के क्वालिफाइंग मुकाबले में वेल्स की टीम ने क्रोएशिया को दो एक से हराकर यूरो 2024 के लिए क्वालिफाई करने की अपनी उम्मीदों को जिंदा रखा है। आज नवरात्रि का दूसरा दिन है। इस दिन मां ब्रह्मचारिणी की पूजा होती है। मां ब्रह्मचारिणी तप, त्याग, वैराग्य, सदाचार।